गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स, कि लास जैकेंड, सब्जेक्ट है बच्चों EBS कल हमने चैप्टर 10 के वाइड मिनिंग करवाए थे ब्लैक बोर्ड पे और आज हम चैप्टर 10 का रिडिंग करवाएंगे तो सबी बच्चे EBS की बुक ओपन कर लीजिए और पेज नमबर 68 पर जागे ओके बच्चों और पैंसिल निकाल लीजिए मेरे साथ साथ आपको बोलना है Speak loudly with me follow देखे चैप्टर 10 Ocupation Spelling देखे बच्चों O-C-U-P-A-T-I-O-N-S Occupation means website या बोल सकते हो काम धंदा जो भी व्यक्ति जो भी परसन करता है जो काम करता है उसको occupation कहते है occupation होता है काम धंदा ठीक है या फिर बोल सकते हो website देखे स्टार्ट करते हैं Can you make out who these helpers are write their occupation blue their picture तो बच्चों देखे क्या आप बता सकते हैं कि इन में हमारे सहायक कौन-कौन है ठीक है और इन चित्रों को देखकर इनके व्यवसायों के नाम लिखने आपको ठीक है तो फर्स्ट है बच्चों ये कौन है हवाईजाद कौन उड़ाता है एरोपलेन कौन उड़ाता है पाइलेट तो देखे इनका काम है पाइलेट तो पाइलेट की स्पेलिंग देखे पी आई एल ओ टी पाइलेट नेक्स ते बच्चों ये देखे फूल ले रखा है तो कल मैंने बताया था ना फूल बेचने वाला है बेचने वाली उसको हम क्या बोलेंगे फ्लोरिस्ट तो इस स्पेलिंग देखे एफ एल ओ आर आई एस टी फ्लोराइस्ट ये देखे कौन है ये फायर फाइटर तो इस स्पेलिंग लिखे बच्चों एफ आई आर ए फिट एफ आई जी एच टी की आर फायर फाइटर फायर फायिटर कौन होता है अग्धी शमत जो आक को हो जाता है ठीक है नेक्ट ये बच्चों देखे ये तो सभी जानते होंगे ओस्टमें ठीक है जो लैटर देता है तो Postman की Spelling देखे P-O-S-T-M-A-N Postman Next देखे बच्चों ये कौन है? कौन है ये? Navik तो Navik की Spelling देखे Seller S-A-I-L-O-R Next देखे बच्चों ये कौन है? Antrik Shyatri Antrik Shyatri की Spelling कर लिखा है थे ना? Astronet A-S-T-R-O-N-A-U-T Spelling ठीक है? ये वाली Spelling दालना है इसके Next देखे बच्चों ये कौन है? Artitect तो Spelling देखे A-R-C-H-I-T-E-C-T पास्तु शास्त्र जो मकानों की नक्षा बनाता है ना? Next देखे बच्चों ये देखे बिजिनिसमेन B-U-S-I-N-E-S-M-A-N कर लिया हुआ सभी बच्चों नहीं फिल ले? अब चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं Have you ever thought of doing every work on your own? ठीक है? It is not possible We need the help of other people to the different tasks for us बच्चों कौन क्या क्या काम करता है? उसके बारे में इस चैप्टर में पढ़ेंगे तो क्या आपने कभी अपना काम करने का सोचा है? यह संभव नहीं कि हमें हमारे लिए विभिन प्रकार के कारियों को करने के लिए अन्य लोगों की सहयता की आउशकता हो different people do different kinds of work विभिन लोग विभिन प्रकार के काम करते हैं देखिए बच्चों different people या फिर बोल सकते हो अलग अलग या विभिन प्रकार के लोग विभिन प्रकार के काम करते हैं यह है पैसे कमाने का एक साधन है ठीक है उसी को हम क्या कहते हैं sorry the work they do their occupation वे जो काम करते हैं वे है उनका व्यवसाय होता है वे उसाय उनका काम धंदा होता है चीक है अब देखें it is a means to earn money यह है एक पैसे कमाने का एक साधन है no job is big or small कोई नोकरी बड़ी या छोटी नहीं है कोई नोकरी बड़ी या छोटी नहीं है all jobs have equal importance in our lives सभी नोकरियां हमारे जीवन में समान मैत्व रखती है सभी नोकरियां हमारे जीवन में समान मैत्व रखती है the people who do virus jobs for us are called community helpers they make our life easier लोग हमारे लिए क्या कहे रहे है लोग हमारे लिए विवन काम करते है लोग हमारे लिए विवन काम करते है उन्हें सामुदाइक सायक कहा जाता है जो लोग हमारे लिए विवन काम करते है उन्हें हम क्या कहते है सामुदाइक सायक community सामुदाइक helpers सायक they make our life easier वे हमारी जिन्दगी को आसान बनाते है जीक है वे हमारी जिन्दगी को आसान बनाते है let us see how this community help us हम देखते हैं कि इन सामुदाइक सायकों ने हमारी मदद कैसे की तो बच्चों देखो कैसे कैसे सबने मदद की है they make things देखे tailor stage our clothes जो दर्जी होता है वो हमारे कपड़े सीलता है carpenter uses wood to make cupboard stable etc और जो बड़ाई होता है बड़ाई अले खाती हमारी वश्यम खाती बोलते हैं खाती जो लकड़ी का उप्योग करता है cupboard बनाने में, table में, आदी में छीक है farmer grows crops और किसान फसल उगाता है next देखिए बच्चों hoblar makes and means shoes और जो लुहार होता है देखिए यह जो पिच्चर बनी वे न लुहार होता है वो लोहे की चीज बनाता है sorry hoblar means mochi होता है छीक है जो mochi होता है वो क्या काम करता है जूता बनाता है hoblar means mochi mochi जो होता है वो जूते बनाता है अब देखिए blacksmith यह होता है make things of iron जो यह लुहार होता है वो लोहे की चीज बनाता है next देखिए बच्चों potter max pot with clay और जो कुमार होता है वो क्या बनाता है मटके क्या बनाता है मिट्टे के साथ क्या बनाता है वो pot मटके next देखिए बच्चों they sell things वे क्या क्या बेचते है तो देखिए chemist sells medicines जो chemist होता है वो दवाईया बेचता है confinisher cells के pastries bread etc जो gun finisher होता है वो बेचता है के pasty और bread driver sells clothes और जो कपड़ी बेचता है उसे हम driver कहते है ओकी बच्चों तो ये chapter 10 occupation आपका complete हो गया है और आपको अच्छी तरह learn करना है छीक है आपको बोल बोल के इस chapter की हिंदी सीख करनी है और उसके बाद question answer करने है चले बच्चों page number 75 पर चले sorry अभी complete नहीं हो है बच्चों आगे देखे they repair things they repair things Salmage plan bar repair leaking pipes and tapes plan bar कोन होता है बच्चों जो नल पाइपों को सही करता है ना उसकों क्या कहते है नलों का जो mystery होता है वो किसके repair करता है pipe and tapes की देखे बरबर काट्स अवर हेयर जुनाई होता है वो हमारे बाल काटता है देखे ये जुनाई है बरबर काट्स अवर हेयर ये क्या करता है बाल काटता है नेक्स देखें बच्चों मेकेनिक रिपेयर वीकल्स और जो मेकेनिक होता है वो वायनों की मरम्मत करता है इलेक्टिशियन रिपेयर इलेक्टिकल फिटिंग जो इलेक्टिशियन होता है बिजली साही करने वाला वो ये क्या कर रहा है है फिटिंग करता है चीक है नेक्स देखें नेम सम पीपल हूँ एंडर आस जो आपका मनोरंगन कराता है वे लोगों के आपको चारों के नाम बताने हैं देहल आस इंदा इस्कुल में देखें टीचर आस रीड एंड ड्राइब टीचर हमें क्या सिकाती है लिखना और पढ़ना पियोन दस्दा और जोब और जो पियोन होता है चप्रासी जो होता है वो क्या करता है अदर जोब करता है और आनेक काम भी करता है बैल भी बजाता है गार्ड stand at the school gate जो गार्ड होता है वो school gate पर खड़ा होता है next देखे बच्चों इल्रक works in the office ये देखे जो बाबू होता है वो office का कारे देखता है driver drives the bus to carry children जो driver होता है बस चलाने वाला वो बच्चों को carry करता है maid keeps the school clean और जो नोकरा नहीं होती है ये maid को स्विपर बोल सकते हैं साफ सफ़य करती है वो school को साफ सुत्रा रखती है ओकी बच्चों तो ये chapter आपका complete हुआ कल आपको question answer करवाएंगे ओकी बच्चों आपको झाल झाल झाल